सो let guys, आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं वीवो के Y83 device के अंदर आप एक New System Update कैसे कर सकते हो। जी हाँ गाइस, आप इजीली कर सकते हो सिस्टम अपडेट। अगर आपको कभी लाइक कर सकते हो, कभी क्या, अगर आपको काफ़ी दिनों से कोई अपडेट्स नहीं आ रहा आपके फ़ोन सेटिंग के अंदर, सो आप वेबसाइट की मदद से अपने फ़ोन के अंदर एक New System Update कर सकते हो। कौन कौन से केसेस में आप अपडेट करोगे वो सारी चीज़ें हम आपको बताएंगे। सो कंटिन्यू एंड तक बने रहो, मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आप अपने फ़ोन के अंदर एक New System Update करेंगे। गाइस इसके लिए आपको किसी एक ब्राउज़र को ओपन करना है। फॉर एग्जांपल मैं वीवो का ब्राउज़र यूज़ कर रहा हूँ, तो जस्ट इस पर हम क्लिक करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट हमें क्या प्रोसीजर फॉलो करना है, यहाँ पर एक होम बटन मिलेगा, आपको इसे क्लिक करना है। यहाँ पर लैंग्वेजेस वगैरह आप चूज़ कर सकते हो। जस्ट होम बटन पर आप क्लिक करेंगे तो इस वाले इंटरफेस में आ जाएंगे, जहाँ पर आपको वीवो का ये एप्लीकेशन मिल रहा है। तो जस्ट इस पर आपको क्लिक करना है। तो हमने इस पर क्लिक करा। अब गाइज यहाँ पर इस वाले पेज में आएंगे जहाँ पर कुछ एक्सेसरीज और स्मार्टफोन्स वगैरह है और आप इसको बाई भी कर सकते हो। यहाँ से सेल्स वगैरह भी यहाँ पर चलती रहती हैं, आप चाहें तो यहाँ से स्मार्टफोन्स को बाई भी कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि हमें इससे करना कैसे है। इसके लिए थ्री डॉट का आइकन मिलेगा, यहाँ पर क्लिक करना है लेफ्ट हैंड साइड में, इसको हमने क्लिक करा। Then support वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, तो हमने इस पर क्लिक कर दिया। अब गाइज यहाँ पर आने के बाद आपको सिस्टम अपडेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, तो हमने इस पर क्लिक करा। इसके बाद अपना मॉडल नंबर सेलेक्ट करना है, तो हमारा Y83 की बात करें तो Y83 हम सेलेक्ट करेंगे। तो हम ढूंढ लेते हैं, यहाँ पर हमारा Y83 है, इसको हम क्लिक करेंगे, जस्ट ओके पे क्लिक कर देंगे, हमारे पास ये आ जाएगा। और यहाँ पर सॉफ्टवेयर वर्जन भी आ जाएगा, रिलीजिंग डेट भी आ जाएगी और फाइल साइज़ कितना है वो भी आ जाएगा और डाउनलोड कितने लोगों ने करा है वो भी यहाँ पर शो हो जाएगा। सोलह हज़ार समथिंग लोगों ने इसको डाउनलोड करा है। और यहाँ पर साइज़ की बात करें तो टू जी बी समथिंग के आसपास ये जो है फाइल साइज़ है। और रिलीजिंग डेट हमारी है एट पाँच दो हज़ार इक्कीस, उतना ज़्यादा ओल्डेज नहीं है, लेटेस्ट ही कह सकते हो। तो इसे डाउनलोड कैसे करना है, सिंपली डाउनलोड पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर डाउनलोड पे क्लिक कर देंगे, ये जो है डाउनलोड हो जाएगा आपको डिवाइस के अंदर। इसके बाद अपडेट कैसे करना है, यहाँ ट्यूटोरियल पे ऑप्शन पे क्लिक करना है। और गाइज यहाँ पर आने के बाद मैंने इसको प्रैक्टिकल करके देखा है अपने फ़ोन के अंदर खुद, जिसमें मैं आपको बता रहा हूँ। और इसमें जो जितनी चीज़ें लिखी गई आपको ये सारी चीज़ें कब ध्यान नहीं देनी है, किस केस में ध्यान देना सबसे पहले ये जानो। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ हम आपको बताते हैं उसे ही फॉलो करनी है। और अब ये जितनी चीज़ें आपको दिख रही है सारी चीज़ें आपको फॉलो नहीं करनी है, प्रॉपरली अपडेट हो जाता है ईजिली। अगर ये केस में होता है तो मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा, आप उनको भी आप नोट करके रख सकते हो। सबसे पहले गाइज आपको जाना है फ़ोन सेटिंग के अंदर और चेकआउट करना है आपका लेटेस्ट वर्जन है या फिर ओल्डेस्ट वर्जन है। अगर ओल्ड वर्जन है तब आप यहाँ से लेटेस्ट वर्जन को अपडेट कर सकते हो। अगर आप लेटेस्ट वर्जन के अलावा ओल्ड वर्जन यूज़ कर रहे हो वेबसाइट से तो हो सकता है आपका फ़ोन पे पासवर्ड वगैरह भी मांगे। तो ऐसे केस में आप सबसे पहले क्या करेंगे, फ़ोन सेटिंग को यूज़ करेंगे और जहां पर देखेंगे कि आपका लेटेस्ट वर्जन है या फिर ओल्ड, तभी आप यहां से अपडेट करेंगे। अगर लेटेस्ट वर्जन वेबसाइट पे है तो डेफिनेटली आप यहां से अपडेट कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन हमारे पास है बैकअप रखना है, अपना जो भी इंपॉर्टेंट डाटा वगैरह है उसको बैकअप रख लीजिए, क्योंकि आप जब भी अपडेट करते हो किसी बहुत केसों में जो है जो भी डाटा इंपॉर्टेंट होते हैं वो डिलीट हो जाते हैं। ऐसे केस में आपको सबसे पहले बैकअप रखना ज़रूरी है। आपकी जो बैटरी कैपेसिटी है वो थर्टी परसेंट अप होनी चाहिए, वो इसलिए क्योंकि एक सॉफ्टवेयर अपडेट होने में मैक्सिमम ट्वेंटी से टेन मिनट का टाइम लग जाता है। सो इसलिए आपको कंफ्यूज नहीं होना, अपनी बैटरी को ज़्यादा चार्ज करके रखोगे उतना ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल होगा, क्योंकि अगर आपकी बैटरी जो है कैपेबल नहीं हुई उस अपडेट के लिए तो अपडेट बीच में ही रह जाएगा, हो सकता है आपका फ़ोन डेड भी हो सकता है। तो ऐसे केस में अपनी बैटरी को थर्टी परसेंट से अप रखें। और नीचे हमारे कुछ यहाँ पर कंडीशन मिल रही है, ये सारी चीज़ें ऐसे ये चीज़ें नॉर्मली नहीं और करती है। मैंने इसको ट्राई करा था अपने फ़ोन के अंदर अपडेट करके, क्योंकि मैं लास्ट में वीडियो आपको दे दूंगा, इसका लगा दूंगा क्लिप, उसको देख लेना, क्योंकि मैंने इसको यूज़ करा था। तो जो चीज़ें यहाँ पर फॉलो करने के लिए बोल रहा है, एक्चुअली ये चीज़ें फॉलो करने के लिए यहाँ पर नहीं बताई जाती। जैसे आप ओपन करेंगे इस तरह से मिल जाएगा पीडीएफ फाइल, इसको आप क्लिक करेंगे, अपडेट वाले पे क्लिक कर देंगे तो ऑटोमेटिक अपडेट हो जाता है, कोई भी चीज़ वहाँ पर नहीं मांगता। अगर आप चाहें तो इनको यहाँ पर कॉल करके नंबर्स पे और इनसे हेल्प भी ले सकते हैं। और मैं लाइव डेमो वीडियोज़ आपको आगे लगा देता हूँ, आप उसको देख के अपने फ़ोन के अंदर ईजिली कर सकते हो। हालांकि ये सारी चीज़ें स्टेप मैंने फॉलो नहीं करी थी अपने फ़ोन के अंदर, लेकिन आप बताना कि आपका डायरेक्टली हो चुका अपडेट या फिर आपको फॉलो करनी पड़ी ये कुछ चीज़ें। तो इसको हमने ऑलरेडी काफ़ी सारी और भी वीडियोज़ बनाई है कैसे कैसे करना है। अगर आपको रिकवरी मोड का ऑप्शन मिलता है तो आप रिकवरी मोड में जाके इन सभी ऑप्शन को यूज़ करके कैसे यूज़ करना, फ़ोन स्टोर सेलेक्ट करना अपनी बटन से और इंस्टॉल अपडेट पे क्लिक करना है। पावर वॉल्यूम्स का जो रोकर मिलता है, पावर अप बटन, अप और डाउन बटन, उसके इस्तेमाल से आप इसको हैंडल कर पाएंगे। वैसे ये सब की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, डायरेक्टली एक ही क्लिक में आपका अपडेट हो जाएगा। सो बस यही थी आज की वीडियो, होपफुली आपको सारी चीज़ें अच्छी लगी होंगी। फिर भी कोई कन्फ्यूजिंग हो इसके रिगार्डिंग तो नीचे कॉमेंट सेक्शन है, आप हमें कॉमेंट करके पूछ सकते हैं।